अजय में इक मैंस का question integration part का एक question देखिंगा जिए CBC 2021 में आया था और मारा question था find integration of sin inverse x upon 1 minus x square के power में था 3 by 2 dx इसका solution हम देखिंगे है यह मारा आज का question अब फर्स्ट था इसका solution देखिंगे इसका solution देखिंगे इसका solution देखिंगे यहां आपर मालेंगे integral i is equal to sin inverse x upon 1 minus x square power में 3 by 2 dx जै कितना मालेंगे अब यहां पर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं इसको अगर 3 by 2 power को बेख करें sin inverse x upon 1 minus x square अलगी देखिंगे और यहां देखिंगे 1 minus x square का power 1 by 2 यहां power 1 1 plus 1 by 2 3 by 2 power हो जाता है इसको बेखिंगे हम इसको इसे लिखेंगे क्योंकि आगे है इसको रेक करके यूज करने मासानी होगी ठीक है हम लेट कर लेंगे let t is equal to sin inverse x यहां से हमारी sin t की value x हो जाएगी sin को लेके जाएगे तो sin t ब्रावर x हो जाएगा ठीक है यहां से इस expression का differentiation करेंगे बोल साइट तो dt is equal to differentiation of sin inverse x into dx ठीक है sin inverse x का differentiation होता है 1 upon 1 minus x square dx d2 ठीक है अब इस पार को देखें इस पार को देखते हैं और इस expression से मिला आपे हैं ठीक है यह एवाल expression से यह इस से मिलता जोता है same यह है ठीक है तो इसके जगा पर इसके जगा पर हम dt को लग देगा ठीक है इस जगा पर dt को लग देगा तो हमारा expression i बन जागा integral sin inverse x upon 1 minus x square और यह part हो जागा dt क्योंकि यह जो 1 upon under root 1 minus x square into dx था यह ओला part यह ओला part मारा dt के बराबर है dt के बराबर हमने लिखते है अब जब यहां पर dt लिखा है तो इसको भी t की term में लिखना पड़ेगा sin inverse x को हमने t माना है 1 minus x की value हमने sin t तो sin t ठीक है लेकिन यह पर x square है sin square t हो जागा अब आग इसको solve करते हैं यहां पर हम लोग जानते हैं 1 minus sin square t is equal to cos square t cos square t को उपर लिखेंगे तो पर लिखेंगे t into 6 square t into dx ठीक यहां पाते हैं इसको solve करें हम लोग जानते हैं integration by parts से integration by parts से हमें formula पता है we have integral u into v dx is equal to एक को रखते हैं ठीक इसको first मान लेंगे इसके second मान लेंगे ठीक है first वाले को रखेंगे फिर second वाले का integration करेंगे minus sin लगा देंगे integration करेंगे जिसको रखा था u वाले को रखा था उसका differentiation करेंगे du by dx फिर इसी के अंदर इसी integration के अंदर एक और integration करके लिखेंगे v जो first वाला यह term है इसको रखा सुखेंगे आप v dx ठीक है आप यह whole bracket राता है j इंटेगर आप लाता है dx ठीक है x2t है d2 ठीक यही solve परने हमको इसको फस्ट मालनेंगे इसको second मालनेंगे अब इसको solve परनेंगे तो यहां आप फस्ट वाले को रखना राता है दूसरे वाले का integration x2t d2t का सब्सक्राइब जिसको रखा था उसका differentiation du by dt t of t into integration of वाले वाले जो था जो फस्ट एक्सट था सेंड पाट पर जो integration किये था सेंपूसें यहां पर लेगे देने सेंपूस्ट का सेंपूस्ट का यहां से t सेंपूस्ट का integration होता है tan t t into tan t हो गया सेंपूस्ट सेंपूस्ट सेंपूस इसको solve करेंगा आगे हो जागा t into tan t plus ln tan t integration of tan x d होता है माइनस log cos x ठीक है tan x tan x integration का formula होता है minus log cos x यहां पर tan t d t का क्या हो जाएगा यह हो जाएगा माइनस में log cos t हो जाएगा यह माइनस और यह माइनस दोनों मिलके प्लस बन जाएगे तो प्लस हो गया यहां पर ln के अंदर cos t plus c तो हमारा i is equal to हो जाएगा अब t के जो value थी उसको रख देंगे पिंकि हमको x के form में पूशन था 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 x के form में integration करके लाने आएगा t को हमने लेट किया था t is equal to sin inverse x और sin t is equal to x तो पूरे जो लास्ट रख देंगे मुशने value रख देंगे t की जब रखेंगे sin inverse x into tan t की value क्या होगी x upon under root 1 minus x square plus ln log के अंदर हो जागा under root 1 minus x square plus c यह होगी हमारा final situation की जो उन्पू चाहिए था यह होगी इतना आएगा अब यहां पर हम कैसे लाए है कि इसको देख लेते हैं यहां t की value थी sin inverse x हमने लेट क्या था अब देखना है कि 10 t की value इतना कैसे है तो sin t is equal to x उपर वाल expression से sin t की value x है और cos t की value हो जाएगी 1 minus x square t यह हम जानते है sin square theta plus cos square theta theta is equal to 1 हो जाएगा तो cos t की value हो जाएगी 1 minus x square t यहां से tan t की value आजाएगी sin t upon cos t sin t की value x है upon under root 1 minus x square यह value हमने यूज जाता हो जाएगा और यहां से cos t हमको पता ही था cos t हमने यहां से निकाला की value हो इसकी under root 1 minus x square तो यहां आप हमको ln cost t था इसके value यहां रख गिये 1 minus x square और एक constant जोड़ते हैं लाज की में integration में तो यह हमारा final expression होगा यह रहा हमारा answer इस integration का आज के लिए एकना ही thank you